वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं। ध्यान।
Everyone, welcome to study for civil services. मैं हूं शशांक लखेरा और 17 सितंबर 17 सितंबर 2022 भारत के इतिहास में एक बहुत ही ऐतिहासिक दिन था। देखो, पहली बात तो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी का बर्थडे था और बर्थडे के ही दिन सात चीता जो है लाए गए नामीबिया से और भारत में जो है वापस 70 साल बाद फाइनली जो प्रजाति भारत में एक्सटेंड हो गई थी उसको जो है कूनो नेशनल पार्क में रिलीज किया गया। मतलब अब आप देखोगे तो चीता जो है वापस आ चुके हैं भारत में। दूसरी बात यहाँ पे हुई national logistic policy. Prime minister Narendra Modi ने लॉन्च करी नेशनल लॉजिस्टिक पॉलिसी और इस पे अगर आप देखोगे ना तो पहले हम लॉजिस्टिक पे बहुत ज़्यादा खर्चा करते थे, अभी भी हम लॉजिस्टिक पे बहुत ज़्यादा खर्चा करते हैं और लॉजिस्टिक इंडेक्स में भी अगर आप देखोगे तो हमारी रैंक जो है आपको 44 देखने को मिलेगी। मतलब अभी भी भारत को जो है प्रॉपर नेटवर्क की ज़रूरत है, हमारे पास प्रॉपर नेटवर्क है नहीं, टाइम पे जो है सामान अभी भी नहीं पहुंच पाता। तो मेनली काफ़ी सारी प्रॉब्लम जो है हमको पहले काफ़ी कुछ देखने को मिल रहा था, लेकिन अब अगर आप देखोगे तो जिस तरीके की पॉलिसी आई है उसके बाद टाइम पे जो है सामान एक जगह से दूसरी जगह बिल्कुल जो है पहुंच जाएगा। और देखो इस पर आर्टिकल भी आपको देखने को मिलेगा, ये एबीपी लाइव का आर्टिकल है। पीएम मोदी ने जिस नेशनल पॉलिसी की शुरुआत की, जानिए क्या है ये, कैसे होगा फायदा। तो मेनली इससे इंडिया को काफी ह्यूज बेनिफिट होगा आने वाले सालों में और कम समय में जो है सामान एक जगह से दूसरी जगह जो है प्रॉपर तरीके से पहुंच जाएगा। और ये आपको प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी की ट्वीट भी देखने को मिलेगी। Today India became home of cheetah an animal synonymous with speed. The national logistic policy launch today will give speed to India development journey. A sound policy with top level performance will enhance India's progress. देखो इन्होंने नेशनल लॉजिस्टिक पॉलिसी को कंपेयर किया है सिंपली यहाँ पे चीता से। जिस तरीके से चीता की स्पीड है ना 120 किलोमीटर पर आवर, ये स्पीड आपको देखने को मिलेगी। और वैसे ही जो है नेशनल लॉजिस्टिक पॉलिसी भी यहाँ पे काम करेगी, मतलब एक सामान एक जगह से दूसरी जगह बिल्कुल कम से कम टाइम में जो है पहुंचाया जाएगा। ना ये नेशनल लॉजिस्टिक पॉलिसी है क्या और लॉजिस्टिक होता क्या है, इस वीडियो में आपको काफी कुछ जो है जानने को मिलेगा, सब कुछ बिल्कुल क्लियर कर दूंगा। लेकिन वीडियो को शुरू करने से पहले मैं बहुत ही आसान से आपसे सवाल पूछूंगा। देखो आज से मैं कूनो नेशनल पार्क जो है ना वो बहुत ज्यादा ही न्यूज़ पे और बिल्कुल एग्जाम में तो क्वेश्चन आएगा ही आएगा। तो आपको बताना है कि कूनो नेशनल पार्क जो है ये किस स्टेट में लोकेटेड है। आप लोग इस वीडियो को अलग-अलग स्टेट से देख रहे होंगे, तो ऑप्शन है मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, गुजरात, उत्तराखंड। तो सही उत्तर आपको जो है कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। वीडियो के अंत में मैं आपको जो है बिल्कुल आंसर प्रोवाइड करूंगा ही। देखिए सबसे पहले तो यहाँ पे समझते हैं लॉजिस्टिक्स को। देखो लॉजिस्टिक का भी एक इंडेक्स आपको देखने को मिलेगा। 2018 में लॉजिस्टिक परफॉर्मेंस इंडेक्स को जो है रिलीज किया गया।
इसमें जो टॉप कंट्रीज हैं, टॉप इकोनॉमीज जो हैं, वो आपको नंबर वन पे देखने को मिलेगी। जैसे जर्मनी है, स्वीडन है, बेल्जियम है, ऑस्ट्रिया है, जापान है। वहीं अगर हम बात करें भारत की, तो भारत आपको देखने को मिलेगा 44 नंबर पे। अब आप बोलोगे कि ये लॉजिस्टिक होता क्या है, आपने लॉजिस्टिक इंडेक्स भी बता दिया, लेकिन ये लॉजिस्टिक आखिरकार है क्या? देखो, पहली बात तो आपको यहाँ पे समझना होगा कि एक सामान बेसिकली, जैसे मान लो मैंने ऑर्डर किया एक लैपटॉप या आपने ऑर्डर किया एक आईफोन, तो वो किस तरीके से आपके घर पे यहाँ पे पहुंच रहा है, वो भी एक लॉजिस्टिक की कैटेगरी में आता है। छोटा से छोटा सामान जो भी बाहर से यहाँ पे आ रहा है या देश के किसी भी कोने से यहाँ पे आ रहा है, तो ये जो है लॉजिस्टिक की ही कैटेगरी में आपको देखने को मिलेगा। वो बेसिकली एक लॉजिस्टिक है। अब बात करते हैं कि ये सामान जो है हमारे घर में आता कैसे है। देखो सिंपली, पहली बात तो हम जिस तरीके से कोई भी चीज़ को यहाँ पे ऑर्डर करते हैं ना, तो ऑर्डर होता है प्लेस, उसके बाद वो आता है शिप से। मान लो देश के बाहर से मंगा रहे हैं तो वो कंसाइनमेंट शिप के थ्रू यहाँ पे आएगा, पोर्ट में जो है बाकायदा यहाँ पे आके उतरेगा, उसके बाद उसको जो है वेयर हाउस में भेजा जाएगा, वेयर हाउस से जो है वो वापस यहाँ पे डिस्पैच होगा। अब देखो ये पूरी प्रोसेस बहुत ज़्यादा लंबी है, इसमें काफ़ी ज़्यादा टाइम जो है लगता है, इसलिए आपने देखा होगा कि जो ऑर्डर आप करते हो वो सात आठ दिन में जो है डिलीवर होता है। जो बाहर का होता है ना वो छः सात दिन में डिलीवर होता है। इसके अलावा जब अगर आप बड़ी सिटी में रह रहे हो, जैसे बेंगलुरु है, न्यू दिल्ली है, मुंबई है, तो वहाँ जो है थोड़ी जल्दी यहाँ पे डिलीवर हो जाएगा। तो मेनली देखो जहाँ पे कनेक्टिविटी बहुत अच्छी है वहाँ डिलीवरी जल्दी हो जाती है, लेकिन अगर आप किसी कस्बे में, किसी गांव में देखोगे तो वहाँ डिलीवरी जो है काफ़ी ज़्यादा लेट हो जाती है। और देखो एक चीज़ और मैं आपको बता दूं कि जो भी चीज़ आप ऑर्डर करते हो ना, वो इतना आसान है नहीं कि यहाँ से ऑर्डर की और वहाँ से आ गया, नहीं। वो भारत का लॉजिस्टिक सेक्टर है, उसमें आपको 20 गवर्नमेंट एजेंसीज देखने को मिलेगी, 40 एसोसिएट गवर्नमेंट एजेंसी काम करती हैं, 37 एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिल काम करता है, 500 सर्टिफिकेशन, 10,000 से ज़्यादा आइटम, 200 शिपिंग एजेंसीज, 36 logistic service, एक सौ उनतीस inland container depot, 166 container freight station, 50 IT system, bank, insurance agency, ये सब मिलके जो है काम करती हैं, तब जाके एक सामान जो है एक जगह से दूसरी जगह पहुंच पाता है। और देखो अगर हम भारत की बात करें तो भारत अपनी जीडीपी का 13 से 14 परसेंट जो है सिर्फ और सिर्फ लॉजिस्टिक में खर्चा करता है। मतलब हम जो सामान एक जगह से दूसरी जगह यहाँ पे पहुंचाते हैं उसमें हम बहुत ज़्यादा खर्च करते हैं। मतलब हमारे पास यहाँ पे प्रॉपर वेज नहीं है। अभी देखो हम जो है सिर्फ रोड से यहाँ पे चीज़ों को भेजते हैं, इस वजह से होता क्या कि काफ़ी ज़्यादा जो है पैसे यहाँ पे लगते हैं। वहीं अगर हम जर्मनी, जापान इन सब के देशों को यहाँ पे कंपेयर करें तो ये सिर्फ और सिर्फ 8 से 9 परसेंट जो है खर्च करते हैं। अब देखो इन सबको चीज़ों को देखते हुए जो यहाँ पे ये प्रॉब्लम आ रही थी, तो काफ़ी हद तक सरकार जो है इसी चीज़ को यहाँ पे कोशिश कर रही थी कि हमको ये लॉजिस्टिक का खर्चा जो है यहाँ पे बचाना चाहिए। तो यहाँ पे लॉजिस्टिक नेटवर्क को जो है स्ट्रेंथ करने की बात करी गई और जो एक्सपेंडिचर है, जो खर्च हम कर रहे हैं, उसको जो है कम से कम खर्च में हम निपटा पाएँ। और देखो इसी के लिए लाई गई है नेशनल लॉजिस्टिक पॉलिसी। और ये जो कॉमर्स मिनिस्ट्री है उन्होंने 2019 में यहाँ पर रिलीज किया था कि कंसल्टेशन चल रहा है, लॉजिस्टिक पॉलिसी को जो है हम यहाँ पे ड्राफ्ट करेंगे, लेकिन कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक की वजह से ये पूरा यहाँ पे डिले हो गया। लेकिन फाइनली जब 2022-23 का बजट आया ना, तो फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन ने इस चीज़ को यहाँ पे अनाउंस किया कि हम जल्द से जल्द जो है नेशनल लॉजिस्टिक पॉलिसी को लॉन्च करेंगे। और देखो रिसेंटली मतलब 17 सितंबर को प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने अपने बर्थडे के दिन एक इंडिया को बहुत ही इंपॉर्टेंट गिफ्ट दिया है, नेशनल लॉजिस्टिक पॉलिसी। ये एक माइलस्टोन है बिल्कुल पूरी दुनिया के लिए। और देखो इससे होगा क्या, हम अपने देश में जो नेटवर्क है, जो व्यापार का नेटवर्क है ना, वो तेजी से यहाँ पे बढ़ा पाएंगे। मतलब एक चीज एक जगह से दूसरी जगह बहुत ही कम समय पे जो है पहुंच जाएगी। इसमें बहुत सारी चीज़ों को जो है इनिशिएट किया गया, मतलब इसमें सरकार बहुत सारा पैसा भी यहाँ पे खर्च करेगी। और देखो ये जो लॉजिस्टिक पॉलिसी है इसमें आपको एक इंटीग्रेटेड डिजिटल सिस्टम देखने को मिलेगा। मतलब सभी प्लेटफॉर्म के जो डिपार्टमेंट्स हैं वो सब आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। मतलब road transport, railway, custom, aviation, foreign trade, commerce, ये सब जो मिनिस्ट्री है वो सब मिलके यहाँ पे काम करेंगी। और देखो नेशनल लॉजिस्टिक जो पॉलिसी है, ये जो लॉजिस्टिक की कॉस्ट है भारत में उसको तो यहाँ पे कम करेगी ही करेगी, उसके साथ साथ टाइम भी जो है पूरे तरीके से यहाँ पे कम लगेगा। और देखो सरकार, सेंटर और स्टेट गवर्नमेंट जो है ये मास्टर प्लान यहाँ पे लाई है लॉजिस्टिक के लिए, जिसमें जो डिफरेंट मिनिस्ट्री है वो सब यहाँ पे मल्टी मोडिटी को जो है यहाँ पे परफॉर्म करेंगे। इसके साथ साथ सभी जो मिनिस्ट्रीज हैं वो सब मिलके यहाँ पे काम करेंगी, तो एक सामान जो एक जगह से दूसरी जगह जो है वो कम समय पे यहाँ पे पहुंच जाएगा। और देखो अभी अगर आप देखोगे ना तो भारत की जो सरकार है वो करीब तेरह से चौदह परसेंट जो है अपनी जीडीपी का वो लॉजिस्टिक में खर्च करती है। लेकिन अनुमान यहाँ पे ये लगाया जा रहा है कि आने वाले दस सालों में हम इस कॉस्ट को कम करके दस परसेंट जो है कर देंगे, मतलब दस परसेंट जो पैसा है वो सिर्फ हम यहाँ पे खर्च करने वाले हैं। और देखो इसमें होगा ये कि कई सारे जो कॉरिडोर्स हैं उनको भी यहाँ पे डेवलप किया जाएगा। मतलब अब जो है हम शिपिंग, एयर ट्रांसपोर्ट, रेल, इन सब के थ्रू भी जो है यहाँ पे ट्रेड करेंगे। और देखो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट स्टेप है भारत सरकार का, मतलब आने वाले समय में इंडिया में जो ट्रेड का नेटवर्क है वो आपको बढ़ता हुआ नजर आएगा। और देखो इसमें कई सारे जो शिपिंग वेज हैं उनको भी यहाँ पे डेवलप किया जाएगा। तो मेनली कम समय पे हम ज़्यादा से ज़्यादा सामान जो है पहुँचा पाएँ और पैसा भी जो है यहाँ पे कम लगे। देखो एक बात और यहाँ पे आपको समझना होगा, लास्ट में मैं आपको बता देता हूँ कि कुछ चीज़ें ऐसी भी होती हैं जिनको कोल्ड स्टोरेज में रखा जाता है। कोल्ड स्टोरेज में चीज़ें आती है ना, उनको भी मेंटेन करने का खर्च बहुत लगता है, ठीक है। तो इसमें भारत सरकार का बहुत सारा पैसा जो है यहाँ पे खर्च होता है। तो कहीं ना कहीं नेशनल जो लॉजिस्टिक पॉलिसी आई है उसके थ्रू हम जो है अपना जो कॉस्ट है उसको यहाँ पे रिड्यूस कर पाएंगे, मतलब हम कम से कम पैसे जो है यहाँ पे खर्च करेंगे। तो वापस आते हैं हम अपने क्वेश्चन पे। मैंने आपसे पूछा था कि कूनो नेशनल पार्क जो है ये किस स्टेट में लोकेटेड है। ऑप्शन है मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, गुजरात, उत्तराखंड। ये मध्य प्रदेश में है और ये आपको मिलेगा श्योपुर डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है, श्योपुर डिस्ट्रिक्ट में है। इसको बनाया गया था 1981 को और 2018 में इसको बनाया गया था नेशनल पार्क। 1981 में इसको कूनो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी बनाया गया था, उसके बाद 2018 में इसको फाइनली जो है नेशनल पार्क का दर्जा दे दिया गया। एट लास्ट I hope कि आपको जो है इस वीडियो में काफी कुछ जानने को मिला होगा। आप अपने ओपिनियन लिखिएगा जरूर। इसी के साथ ये तंत्र इस वीडियो का सुनने के लिए बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।